हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका Chhavi kitchen में। आज मैं एकदम नया नाश्ता बनाने जा रही हूँ। शायद ही ये नाश्ता आप बनाए होंगे। ये टेस्टी के साथ साथ हेल्दी तो होता ही है। यदि ये हमारी वीडियो पसंद आएगी तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। एक बर्तन में एक कटोरी चावल का आटा ले लिए हैं। अब थोड़ा सा नमक डाल देंगे। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। अब थोड़ा थोड़ा गुनगुना पानी डाल करके आटा गूंद लेंगे और आटा ज़्यादा सख्त नहीं होना चाहिए और ना ज़्यादा गीला। सॉफ्ट आटा लगा के तैयार करना है। तो लीजिए फ्रेंड्स, आटा लगा के तैयार कर ली मैं और मैं दो तरह से रेसिपी बनाने वाली हूँ। तो इसी बाउल में एक कटोरी और चावल का आटा लेंगे। आधा छोटा चम्मच नमक डाल लेंगे। यहाँ मैं पालक को बॉयल करके पेस्ट बना ली हूँ। अब चावल के आटा में मिक्स कर लेंगे तो ये नाश्ता और हेल्दी हो जाएगा। अब थोड़ा थोड़ा गुनगुना पानी डाल करके इसको भी सॉफ्ट आटा लगा लेंगे। ये दो तरह का डो बना ली मैं। अब ढक करके रख देंगे ताकि आटा ऊपर से सूखे नहीं और आगे की तैयारी कर लेते हैं। यहाँ मैं बॉयल करके आलू ले ली हूँ और अब कद्दूकस कर लेंगे। कद्दूकस करने से गुठली नहीं रहता है और एक जैसा हो जाता है। इस रेसिपी में मैं स्टफिंग का टेस्ट अलग बनाऊंगी। एक ही एक ही टेस्ट हर रेसिपी में अच्छा नहीं लगता है। इससे पहले मैं design wala samosa बनाई थी, उसका स्टफिंग का टेस्ट अलग था। उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप चेक कर सकते हैं। सारा आलू मैं कद्दूकस कर ली। अब चलते हैं फ्राई करने। कढ़ाई गरम कर लिए हैं, लगभग दो चम्मच तेल डाल लेंगे और आधा छोटा चम्मच जीरा डालेंगे, आधा छोटा चम्मच राई डाल लेंगे और दोनों को हल्का पका लेंगे। जीरा राई चटक गया है। अब थोड़ा सा हींग डाल लेंगे और दो मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज डाल लेंगे और तेल में मिक्स कर लेंगे और साथ में ही डाल लेंगे दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च। हरी मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे और प्याज को लाइट गोल्डन कलर होने तक भून लेंगे। प्याज लाइट गोल्डन कलर हो गया, आप देख सकते हैं। अब डाल लेंगे एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और कच्चापन दूर होने तक भून लेंगे लगभग एक मिनट। यहाँ मैं एक इंच अदरक और सात आठ कली लहसुन को पेस्ट बना करके ले ली हूँ। अदरक लहसुन भून गया है। अब डाल लेंगे मसाले। आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच जीरा पाउडर और एक चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर और एक चम्मच गरम मसाला डाल लेंगे और सबको तेल में मिक्स कर लेंगे और थोड़ा सा पानी डाल लेंगे ताकि मसाले अच्छे से भून जाए और जले नहीं। मसाले को अच्छे से भून लेंगे तेल सेपरेट होने तक। मसाले से तेल सेपरेट होने लगा है, आप देख सकते हैं। अब डाल लेंगे मटर। यहाँ मैं आधा कप मटर को हल्का बॉयल कर ली हूँ नमक डाल करके। अब मसाले में अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
और लगभग आधा मिनट मसाले के साथ मटर को भी भून लेंगे। अब डाल लेंगे कद्दूकस किया हुआ आलू और साथ में ही डाल लेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और मसाले में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम टू लो रखेंगे और मसाले के साथ आलू को भी लगभग दो से तीन मिनट भून लेंगे। तो स्टफिंग का अच्छा टेस्ट हो जाएगा, अच्छा टेस्ट आएगा स्टफिंग में। तो लीजिए फ्रेंड्स, बहुत ही चटपटा और टेस्टी आलू का स्टफिंग बन के रेडी हो गया। आप एक बार इस तरीके से ट्राई ज़रूर कीजिएगा, ये बहुत ही टेस्टी लगता है। और अब बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल लेंगे और मिक्स कर लेंगे और गैस ऑफ कर देंगे। स्टफिंग को हल्का ठंडा होने देंगे, तब तक नाश्ता के साथ खाने के लिए चटनी बना लेते हैं। चटनी बनाने के लिए एक मिक्सी का जार लेंगे और एक कप बारीक कटा हुआ हरा धनिया लेंगे और एक चौथाई कप रोस्ट किया हुआ मूंगफली और एक टमाटर को पका करके छिलका हटा के छोटा-छोटा कर ली हूँ मैं, और सात आठ कली लहसुन और दो हरी मिर्च और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल लेंगे और थोड़ा सा पानी डालेंगे और ढक्कन बंद करके ग्राइंड कर लेंगे। चटनी ग्राइंड कर ली मैं। इसमें आप तड़का लगा सकते हैं या बिना तड़का के भी है, अच्छा लगता है, टेस्टी लगता है। अब थोड़ा सा डो लेंगे और गोल गोल कर लेंगे, इस तरह से गोला बना लेंगे। दोनों डो को इसी तरह गोला बना लेंगे। दोनों डो से मैं अलग-अलग तरह की रेसिपी बनाने वाली हूँ। स्टफिंग एक ही रहेगा, आप पूरा वीडियो देखिएगा तभी पता चल पाएगा। गोला बना के तैयार कर ली मैं। अब इस तरह के झारा ले लेंगे, तलने वाला जो रहता है, और उस पर हल्का तेल लगाएंगे और इस पे बनाने का रीज़न भी मैं आगे बताऊंगी। और अब एक लोई लेंगे और उंगली से प्रेस करते हुए इसको फैला लेंगे। आप देख सकते हैं इस तरह से फैला लेना है। अब एक से डेढ़ चम्मच स्टफिंग डालेंगे और स्टफिंग अच्छे से सेट कर लेंगे। और इसमें पानी लगाने की ज़रूरत नहीं है, ये चावल का आटा है तो ये चिपक जाता है अच्छे से। और दोनों किनारों को उठाएंगे इस तरह से, आप देख सकते हैं, और एक दूसरे में अच्छे से चिपका लेंगे दबा दबा करके और स्टफिंग सेट करते जाएंगे। चावल का आटा है तो ये थोड़ा फटने लगता है तो हल्के हाथों से दबा दबा करके अच्छे से चिपका लेंगे और सेट कर लेंगे। आप देख सकते हैं इस तरह से। इसे आप chawal Ka aata ka aalu patties भी बोल सकते हैं। एक नाश्ता बनके रेडी हो गया। ये देखने में भी अच्छा लग रहा है। और इसी तरह सारा नाश्ता बना के रेडी कर लेंगे। ये नाश्ता झारा पर बनाने से अच्छे से बन जाता है। अब एक लोई लेंगे। अब इस तरह से उंगली की सहायता से गोल गोल करके कटोरी बना लेंगे, आप देख सकते हैं। और स्टफिंग डालेंगे ये chawal Ka aata है तो कटोरी बना करके ये नाश्ता बनाने में थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है, फटने लगता है, अच्छे से नहीं बन पाता है। इसलिए हमको झारा पर बनाने में अच्छा लगता है ये नाश्ता। मैं ऐसे ही बनाती हूँ और देखने में भी अच्छा लगता है और बनाना भी इजी हो जाता है। आप देख सकते हैं ये नाश्ता बहुत अच्छा दिख रहा है। सफ़ेद वाला डो से भी इसी तरह नाश्ता बना लेंगे। सारा नाश्ता बना के रेडी कर ली मैं, आप देख सकते हैं देखने में बहुत ही अच्छा लग रहा है। साइड में पानी गर्म होने के लिए रख दी थी मैं, पानी में उबाल आ गया है। अब एक एक करके नाश्ता डाल लेंगे और गैस का फ्लेम हाई रखेंगे। अब प्लेट से ढक देंगे और पूरा नहीं ढकेंगे, थोड़ा खुला रखेंगे। पूरा ढकने से पानी ऊपर फेंक देगा और आठ से दस मिनट हाई फ्लेम पे पका लेंगे। ये नाश्ता बहुत जल्दी पक जाता है। लगभग आठ से दस मिनट हो गया, नाश्ता पक गया है। अब गैस ऑफ कर देंगे। अब एक एक करके निकाल लेंगे। नाश्ता को हल्का ठंडा कर लेंगे और ऊपर पानी है उसको सूखने देंगे और दोनों को दो तरह से बनाएंगे। हल्का ठंडा हो गया है और पानी भी सूख गया है। साइड में मैं तेल गरम होने के लिए रख दी थी। अब एक एक करके नाश्ता डाल लेंगे और गैस का फ्लेम हाई रखेंगे। नीचे से नाश्ता हल्का पक गया है। अब एक एक करके पलट लेंगे। इसी तरह अलटते पलटते हुए लाइट गोल्डन कलर होने तक तल लेंगे। आप देख सकते हैं लाइट गोल्डन कलर हो गया है। अब निकाल लेंगे और इसी तरह सारा नाश्ता तल लेंगे। अब सफ़ेद वाला नाश्ता बना लेते हैं। कढ़ाई गरम कर लिए हैं और लगभग दो चम्मच तेल डाल लिए हैं और तेल गरम हो गया है। अब एक छोटा चम्मच जीरा डालेंगे, एक छोटा चम्मच राई डालेंगे और दोनों को पका लेंगे। अब थोड़ा सा कढ़ी पत्ता डाल लेंगे और तेल में मिक्स कर लेंगे। यहाँ मैं सूखा कढ़ी पत्ता ली हूँ, आपके पास हरा कढ़ी पत्ता है तो हरा ले लीजिए। और अब एक एक करके नाश्ता डाल लेंगे और गैस का फ्लेम मीडियम टू लो रखेंगे और तेल में मिक्स कर लेंगे और लगभग दो से तीन मिनट फ्राई कर लेंगे तो ऊपर का कच्चापन दूर हो जाएगा और नाश्ता में अच्छा टेस्ट आ जाएगा। लगभग दो तीन मिनट हो गया, अब गैस ऑफ कर देंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, chawal Ka aata का दो तरह से हेल्दी नाश्ता बनके रेडी हो गया। इसे आप सुबह या शाम के नाश्ता में बना सकते हैं। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। एक मैं काट करके दिखाती हूँ, ये बहुत ही सॉफ्ट बना है। सेम मेथड से एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको भी बहुत पसंद आएगी। एक डीप फ्राई किया हुआ नाश्ता भी दिखाती हूँ। ऊपर से ये क्रिस्पी है और अंदर से सॉफ्ट है, आप देख सकते हैं। मैं तोड़ के दिखाती हूँ। यदि ये हमारी वीडियो आपको पसंद आई हो तो ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड और फैमिली में शेयर कीजिए और चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा।